पैर के अंगूठे पर बाल होना नमस्कार दोस्तों स्वागत है। आप सभी का H.S. with लक्षमी में आज इस वीडियो पर हम चर्चा करें। पैर के अंगूठे पर बाल होना शुब होता है या अशुब होता है इसके बारे में आप सभी को विशेश जानकारी देंगे वैसे दोस्तों आप सभी जानते हैं कि आदमी के शरीर पर अधिक बाल पाए जाते हैं और औरत के शरीर पर कम बाल पाए जाते हैं। इसके पीछे क अशुभ मानना यह एक मूर्खता है वैसे सामुदरिक शास्त्र के अंदर भी कई प्रकार कि हाथ-पैर-चहरे के बालों के बारे में वर्नन किया गया है भविश्य से जुडे कई सवालों के जवाब के बारे में पता चलता है इतना ही नहीं ये भी पता चल जाता है कि शरीर के किसके संग पर बाल होने का क्या मतलब होता है आज हम आपको बताएंगे कि महिलाओं के पैर के अंगूठे पर बाल होना शुब होता है या अशुब तो दोस्तों सर्व प्रथम हम करेंगे आदमी के अंगूठे पर बाल होना शुब होता है या अशुब है तो आए जानते हैं पैर के अंगूठे पर बाल होना सामुद्रिक शास्त्र की माने तो जिन पूरूशों के पैर के अंगूठे पर बाल होता है वो अतिशुप माना गया है इसका अर्थ है कि उन्हें हर काम में भाग्य का पूरा साथ मिलेगा जिन्हें बहुत ही जल्दी सफलता मिल जाती है और इन्हें जीवन में कभी भी पैसों की कमी का सामना नहीं करना पड़ता है तो दोस्तों अब जान लेते हैं, अगर महिला के पैर की अंगूठे पर बाल हो तो वह शुब होता है या अशुब होता है, अगर दोस्तों महिला के पैर के अंगूठे पर बाल हो तो वह शुब नहीं माना जाता है कहते हैं, अगर महिला के पैर के अंगूठे पर बाल है तो